नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इंडिया और इजराइल के संबंधों का एक नया दौर, क्योंकि 30 साल कंप्लीट हो चुके हैं भारत और इंडिया के रिलेशनशिप को, तो यहाँ पर अब कैसे आगे बढ़ा जाए, तो इसको लेकर दोनों देशों के जो Defence Minister हैं वो मिले और यहाँ पर उनके मिलने पर कुछ चीजें जो हमारे सामने आई हैं उनको इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और आप समझ सकते हैं कि इजराइल जो है वो भारत के लिए कितना एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। इसने हमेशा भारत के लिए स्टैंड ही लिया है। कभी भी कभी भी इजराइल को अगर आप देखते हैं, इतिहास खंगालते हैं तो आपको जानने को मिलेगा कभी भी इजराइल ने भारत के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया, मतलब हमेशा सपोर्ट ही करता आया है भारत को इजराइल। तो खैर इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। तो अभी क्या है, जो इजराइल के जो उप प्रधानमंत्री हैं और जो रक्षा मंत्री यानी कि एवं रक्षा मंत्री भारत का दौरा किया और इस दौरान आयोजित एक द्विपक्षीय बैठक में रक्षा संबंधों को और ज्यादा डीप करने की सहमति हुई, मतलब कि और ज्यादा गहरे संबंध या रिलेशनशिप जो बनाए जाएंगे दोनों देश के बीच के अंदर डिफेंस सिस्टम को लेकर, इनको लेकर बातें की गई हैं। अब यहां पर बात कर लेते हैं इजराइल के बारे में। इजराइल कहां पर आता है? देखिए ये हो गया हमारे सामने इजराइल जो शेयर करता है भूमध्य सागर के साथ, और यहां पर ऊपर की तरफ लेबनान आ जाता है, यहां पर सीरिया आ जाता है और यहां पर जॉर्डन आ गया और इधर इजिप्ट हो गया। खैर ये हो गया हमारे सामने इजराइल। और यहाँ पर आप देखेंगे ये होता है वेस्ट बैंक और ये हो गया गाजा पट्टी, क्योंकि यहाँ पर पैलेस्टीन है, इसको लेकर काफी ज्यादा एक तरीके से दोनों देशों के बीच में देखिए कुछ लोग जो है वो पैलेस्टीन को देश मानते हैं, कुछ लोग क्या कुछ देश जो है पैलेस्टीन को कंट्री का दर्जा देते हैं, कुछ नहीं देते हैं। तो यहाँ पर सेम इजराइल के साथ भी है, कुछ इजराइल को कंट्री का दर्जा देते हैं, नहीं देते हैं। लेकिन हमारे देश की बात करूं तो हमने 1950 के अंदर ही इसको कंट्री का दर्जा दे दिया था। ओके, अब यहाँ पर आपके सामने हो गया इस इजराइल का मैप। अब आगे चलते हैं, जो ये यात्रा हुई है, जो ये विजिट हुई है, उसके जो प्रमुख बिंदु हैं उनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए जॉइंट डिक्लेरेशन, दोनों मंत्रियों ने इजराइल भारत के संबंधों के 30 साल पूरे होने पर एक कह सकते हैं कि घोषणा पत्र पेश किया और इस घोषणा पत्र में कहा गया कि आने वाले टाइम में दोनों देश जो अपने रिलेशन या जो एक तरीके के साथ जो कोऑपरेशन है उसको आगे बढ़ाएंगे और उसको और ज्यादा मजबूत करेंगे। रक्षा रक्षा सहयोग पर भारत इजराइल विजन। अब देखिए दोनों देशों ने कहा है कि भारत इजराइल रक्षा सहयोग और जो आर्किटेक्ट है, जो डिफेंस कॉरपोरेशन आर्किटेक्ट है, इसको मजबूत करेंगे और साथ ही साथ में जो आने वाली जो टेक्नोलॉजी है, जो फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, वो एक दूसरे के साथ वो एक्सचेंज भी करेंगे। इस चीज को लेकर भी बात की गई है। और एक भविष्य के अंदर सेम यही बात है कि भविष्य रक्षा प्रौद्योगिकी जो फ्यूचरिस्टिक जो टेक्नोलॉजी है वो कैसे एक दूसरे के साथ वो साझा करेंगे और ये सारा काम जो है वो मेक इन इंडिया के तहत काम होगा, मेक इन इंडिया विजन के तहत काम होगा। इसका क्या मतलब हुआ देखिए, हम भारत जो है यानी जो इंडिया जो है वो इजराइल से हथियार लेते हैं और हथियार लेते हैं जो फ्यूचरिस्टिक जो जो टेक्नोलॉजी है, जो डिफेंस सेक्टर के अंदर है, वो ये नहीं कि आप हमें दीजिए, ऐसा नहीं होगा। आप इजराइल के जो भी टेक्नोलॉजी की जो कंपनीज हैं वो भारत में आकर उस टेक्नोलॉजी को डेवलप करेंगे, वो भारत के लोगों को आप सिखाएंगे। ये मेक इन इंडिया के तहत ये सारा काम हुआ है, तो ये काफी अच्छी चीज है। इससे हमें बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी, हम डिफेंस सेक्टर में बहुत ज्यादा एक आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ पाएंगे और बढ़ भी रहे हैं, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि कितने सारी चीजों को हम अपने ही डोमेस्टिक वेव के डोमेस्टिक मार्केट से ही हम कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं डिफेंस सेक्टर के अंदर। अब यहाँ पर सैन्य गतिविधियों की बात करें, जो मिलिट्री टू मिलिट्री एक्टिविटीज होती हैं दोनों देशों की, तो उनका रिव्यू किया। तो रिव्यू करने पे पता चला कि देखिए कोविड नाइनटीन महामारी थी और उसके बावजूद भी जो मिलिट्री एक्टिविटीज हैं उनमें इजाफा ही हुआ, मतलब इंक्रीज ही हुई है, कम नहीं हुई है। अब पारस्परिक सुरक्षा चुनौतियों की स्वीकृति, देखिए दोनों मंत्रियों ने दोनों मंत्रियों ने कई जो एक तरीके से म्यूचुअल यहाँ पर आप बात करें सिक्योरिटी जो चैलेंज है उनके बारे में बात करी और उनको कैसे दूर किया जाएगा, सुरक्षा जो चुनौतियां उसको दूर कैसे किया जाएगा, इसके ऊपर बातें की गई। और कहा गया कि सभी जो मंच है दोनों देशों के बीच में, भले ही वो डिफेंस सेक्टर की बात करें, वही वो टेक्नोलॉजी की बात करें, आप एग्रीकल्चर की बात करें, आप ट्रेड की बात करें, इन सब के इन सब के ऊपर दोनों देश जो वो एक साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे और अपने रिलेशन को वो और ज्यादा मजबूत करेंगे। ये सब बातें की गई हैं। खैर, अब बात कर लेते हैं भारत-इज़रायल संबंध। 1950 के अंदर भारत ने इजराइल को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर लिया था। देखिए 1950 से पहले क्या इजराइल हुआ नहीं करता था? बेशक हुआ करता था। देखिए 1946 की बात है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये पैलेस्टीन लिखा गया है, ये हरा हरा कलर जो आपको पैलेस्टीन दिखेगा, और जो ये छोटे छोटे व्हाइट कलर में आप दिखेंगे ये ज्यूइश लैंड, यानी कि उस वक्त इजराइल इतना ही था। धीरे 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 जो इजराइल बढ़ना स्टार्ट हुआ और आज की डेट में आप देखेंगे तो इजराइल जो है वो काफी ज्यादा यहाँ पर, और जो ग्रीन कलर में आप देखेंगे सिर्फ इतना पैलेस्टीन रह गया है। तो 1950 के अंदर हमने इजराइल को मान्यता दे दी थी, लेकिन उस वक्त काफी सारे देशों ने मान्यता नहीं दी है, लेकिन आज की डेट में काफी सारे जो देश हैं उन्होंने अब्राहम एकॉर्ड के तहत इजराइल को मान्यता भी दे रखी है। खैर, तो 1950 के बाद के जो है मान्यता देने के बाद, ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करने के बाद जो संबंध है, जो डिप्लोमेटिक जो रिलेशन है भारत और इजराइल के, वो 29 जनवरी 1992 को स्थापित किए गए थे। और दिसंबर 2020 तक अगर बात करें भारत संयुक्त राष्ट्र के जो यूएन जो है उसके 164 देशों में वो एक था जिसने इजराइल के साथ राजनयिक जो डिप्लोमेटिक संबंध है वो स्थापित किए हुए हैं। अब आर्थिक यानी कि इकोनॉमिक और कमर्शियल रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। देखिए 1992 में जो एक मान्यता देनी, मतलब 1950 में मान्यता दे दी, रिकॉग्नाइज कर लिया कि हाँ इजराइल एक देश है। 1992 में जो एक डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित हुए थे, वहां पर जो व्यापार था, जो ट्रेड था भारत और इजराइल के बीच में, वो 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर अप्रैल, ध्यान रखना कितना इंपॉर्टेंट है, 200 मिलियन डॉलर था कब, 1992 के अंदर, जो आज की डेट में 2020 फरवरी 2021 की अवधि के दौरान अगर हम मैं बात करूं, यानी कि अप्रैल 2020 से लेकर फरवरी 2021 इस टाइम पीरियड की बात करूं तो कितना हो गया है, 4.14 बिलियन अमेरिकी डॉलर। अब मैं आप लोगों को बताता हूं, हजार मिलियन, हजार मिलियन होता है एक बिलियन। आप सोच लीजिए कि हमने कितना इनके साथ इंक्रीज कर लिया है अपना व्यापार। और यहां पर एक कॉलम यहां लिखा गया है, रक्षा को छोड़कर, यानी कि डिफेंस सिस्टम को अगर हम साइड में हटाते हैं इतना इंक्रीज हो गया है, तो बहुत ज्यादा रिलेशन जो है हमारे इजराइल के साथ बढ़े ही है। अब हीरे का व्यापार जो है वो द्विपक्षीय व्यापार ये लगभग 50% है, यानी हम इनसे ज्यादातर मिलिट्री प्रोडक्ट खरीदते हैं, डिफेंस इक्विपमेंट हम इनसे खरीदते हैं, और भारत से यहाँ पर जो यहाँ पर किया जाता है व्यापार वो हीरे का किया जाता है। और भारत और एशिया, और अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर पूछा जाएगा कि क्या भारत के पक्ष में व्यापार होता है। भाई हम 4.14 बिलियन का व्यापार कर रहे हैं, अमेरिकी डॉलर का व्यापार कर रहे हैं इजराइल के साथ, तो यहां पर क्या हम फायदे में रहते हैं या नुकसान में रहते हैं? फायदे नुकसान का मतलब है कि दो देशों के बीच में 100 रुपए का व्यापार हो रहा है, 100 रुपए के व्यापार में मतलब कि इन दोनों देशों का मिला के ये हो गया इंडिया और ये हो गया इजराइल। अब देखिए इजराइल ने भी यहाँ पर कुछ रुपया भेज, मतलब कि कुछ सामान हमारे देश में भेजा और इंडिया ने भी कुछ सामान इजराइल में भेजा, इन दोनों की कीमत मापी गई 100 रुपया, ठीक है। अब 100 रुपए में इजराइल ने कितना इसके अंदर मुनाफा कमाया या फिर इजराइल ने कितना सामान भेजा, तो यहां ऐसे समझ लीजिए इसमें ऐसा 60 रुपीज का ऐसे समझ लो, मैं ये परसेंटेज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, 60 जो रुपए का जो सामान है वो भारत ने भेजा है और 40 रुपए का सामान जो है वो इजरायली भेज पाए, यानी ये जो 60 रुपए हम कमा के लेकर आए हैं भारत के अंदर, तो यहां पर ये जो व्यापार है वो भारत के पॉजिटिव वे में जाता है, संतुलन भारत के पक्ष में हो रहा है, भारत को फायदा हो रहा है इससे। और भारत और एशिया में इजराइल तीसरा सबसे बड़ा व्यापार का भागीदार है, यानी इजराइल का सबसे ज्यादा व्यापार जो है वो इजराइल एशिया में भारत के साथ करता है, तीसरे नंबर पे आता है। और विश्व स्तर पर हम बात करें सातवें नंबर का व्यापार भागीदार है। इजराइल की कंपनियां जो भारत के अंदर जो इन्वेस्टमेंट करती है वो ऊर्जा यानी जो एनर्जी सेक्टर हो गया, जो रिन्यूएबल एनर्जी होगी, जो टेलीकॉम सेक्टर हो गया, जो रियल एस्टेट हो गया, वाटर टेक्नोलॉजी होगी, इनके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। भारत में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट इनको लेकर यहाँ पर आ, काफी सारे सेंटर स्थापित किए गए हैं जिनका फोकस किया गया है, जिन पर फोकस किया जाता है कि आ, जो भी इन दोनों देशों ने जिनके ऊपर साइन किए हुए हैं जो सेक्टर्स हैं, चाहे वो एनर्जी का सेक्टर है, चाहे वो रिन्यूएबल एनर्जी का सेक्टर है, चाहे वो दूरसंचार का सेक्टर है यानी टेलीकॉम, उनको कैसे इंक्रीज किया जाए, कैसे बढ़ाया जाए। भारत एक इजराइल के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ये समझौता करने के लिए मतलब कि विचार कर रहा है कि आने वाले टाइम में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लिया जाए इजराइल के साथ, ये भी विचार विमर्श यानी कहीं की बातचीत चल रही है। अब बात कर लेते हैं डिफेंस में। देखिए भारत इजराइल से सैन्य उपकरणों का सबसे बड़ा खरीदार है, यानी इजराइल से सबसे ज्यादा अगर हथियार कोई खरीदता है तो वो भारत है, और भारत सबसे ज्यादा हथियार किससे खरीदता है तो वो रूस है, दूसरे नंबर पे इजराइल आता है। भारतीय शस्त्र बलों ने पिछले कुछ समय से यानी पिछले कुछ ईयर्स में इजरायली हथियार प्रणाली को एक विस्तृत श्रृंखला को अपने बेड़े में शामिल किया है, जिसमें कौन-कौन से आ जाते हैं, फाल्कन यानी कि ए डब्ल्यू ए सी एस यानी airborne warning and control system, Heron आ जाता है, सर्च टू आ जाता है, हेरोप ड्रोन आ जाता है, Barak anti missile defence system एवं spider quick reaction anti aircraft missile प्रणाली, ये सब चीजें आ जाती हैं। और इसके अलावा हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल सिस्टम हमने आ जाती है, और क्रिस्टल मेज आ जाती है, स्पाइस 2000 बम शामिल इसके अंदर है। भारत और इजराइल के बीच द्विपक्षीय रक्षा सहयोग की अभी हाल ही में एक पंद्रहवीं बैठक यानी कि 15 ज्वाइंट वर्किंग कमेटी हुई, और इस कमेटी में यह बात बोली गई कि एक टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा जो एक रोड मैप तैयार करेगा 10 साल का, भारत और इजराइल के संबंध को और ज्यादा कैसे इंक्रीज किया जाए और इसके अंदर मजबूती कैसी ली जाए, इसका एक रोड मैप तैयार करने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन, गठन किया जाएगा। और ये बात कहाँ हुई, फिफ्टींथ जो ज्वाइंट कमेटी हुई थी, पंद्रहवीं ज्वाइंट कमेटी हुई थी दोनों देश में, ये बात बोली गई थी। अब यहाँ पर कृषि के बारे में बात कर लेते हैं कि कोऑपरेशन इन एग्रीकल्चर, मई 2021 के अंदर कृषि विकास को लेकर एक 3 वर्ष के कार्यक्रम समझौता यानी कि 3 ईयर वर्क प्रोग्राम एग्रीमेंट इसके ऊपर साइन किए गए थे। अब यहां पर बोला गया था कि जो मौजूदा एक्सीलेंस सेंटर है उनको कैसे विकसित यानी उसको डेवलप किया जाएगा, और जितने भी जो यहां पर सेंटर है उनको कैसे बढ़ाया जाएगा, कैसे उनको आत्मनिर्भर के मोड पर लाया जाएगा, जो प्राइवेट कंपनीज है जो सेक्टर है उनको कैसे आगे बढ़ने यानी कोलैबोरेशन उनको भी कैसे इन, आ, मतलब कि आ, साथ में आगे बढ़ाने का बात की गई थी, प्रोत्साहित किया गया था। इसके अलावा जो विज्ञान यानी कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उसके लेकर दोनों देशों के जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने अपनी एक एट्थ गवर्निंग बॉडी मीटिंग में बात बोली थी, यानी कि उनके ऊपर विचार विमर्श किया था कि जो इंडस्ट्रियल है भारत के अंदर जो इंडस्ट्रीज हैं उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट को कैसे इंक्रीज किया जाए, यानी टेक्नोलॉजी इनोवेशन कैसे लिया जाए, आई फोर एफ इसकी बात की गई थी। और ये जब बात की गई तो यहां पर एक 3 जॉइंट रिसर्च डेवलपमेंट प्रोजेक्ट इनको हरी झंडी दिखाई गई जिनकी कीमत 5.5 मिलियन डॉलर आंकी गई। साथ ही साथ बोला गया कि आने वाले टाइम में एक तरीके से दोनों देशों के बीच में बहुत व्यापक तौर पर कोलैबोरेशन या फिर कहें कि एक ऐसा सिस्टम इंक्रीज किया जाएगा कि दोनों देशों व्यापार में आगे कैसे बढ़ेंगे। और ये आई फोर एफ क्या है, ये दोनों देशों में एक ऐसी सहयोग है जो एक दूसरे के देश में जो कंपनी जो इन्वेस्ट कर रही है, जिनके ऊपर बात की गई है, जिनके ऊपर एमओयू साइन किए गए हैं, तो यहाँ पर दोनों देशों की जो कंपनी एक दूसरे के देश में जो इन्वेस्ट कर रही है, तो उनको कैसे सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड किया जाएगा, कैसे उनको फैसिलिटी दी जाएगी, जो भी उनके सामने जो चैलेंजेस आएंगे कैसे उनको दूर करने की बात की जाएगी, तो ये हेल्प करेगा उसके अंदर। और अन्य देशों में अगर अदर्स के बारे में बात करें, इजराइल भारत के नेतृत्व वाले में एक अभी जो जैसे कि इजराइल ने कहा है कि वो आईएसए में शामिल हो रहा है, आईएसए यानी इंटर इंटरनेशनल सोलर अलायंस, उसके अंदर शामिल हो रहा है, तो काफी एक अच्छी चीज है। अब आगे की राह क्या हो सकती है, देखिए मुख्य रूप से जो साझा राजनीतिक हितों, सुरक्षा खतरों के चलते, मतलब कि हमारे जो इजराइल और भारत के बीच में जो एक सिक्योरिटी हम कहेंगे कि थ्रेट रहे हैं, बावजूद इसके 1992 से हम बात करें तो दोनों देशों के जो रिलेशन है वो इंक्रीज हुए हैं, इंक्रीज क्या वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग ही हुए हैं। अब यहाँ पर भारत जो लोग, भारत के जो लोग हैं वो इजराइल के प्रति सहानुभूति रखते हैं और इसके चलते सरकार अब क्या कर रही है, अपनी जो एक राष्ट्रीय हित है, जो नेशनल इंटरेस्ट है, उसको ऊपर रखते हुए जो अपनी एक पश्चिम एशिया नीति है, यानी कि वेस्ट एशिया पॉलिसी है, उसमें संतुलित या फिर उसको बैलेंस और एक तरीके से पुनर्गठित कर रही है, यानी कि दोबारा से निर्माण करने की वो कोशिश कर रही है। भारत और इजराइल को अपने जो धार्मिक चरमपंथी पड़ोसियों की, यानी कि जो जो पड़ोसी हैं भारत के साथ या फिर इजराइल के साथ, जो कैसे एक तरीके से धार्मिक चरमपंथी यानी कि एक्सट्रीमिस्ट हैं, रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट हैं, जिससे थ्रेट बना रहता है दोनों ही देश को, तो इसको कैसे दूर किया जाए। साथ ही साथ जलवायु परिवर्तन, जल की कमी होगी, जनसंख्या विस्फोट हो गया, भोजन की कमी होगी, इन जैसे मुद्दों पर और ज्यादा गंभीर रूप से बात करने की जरूरत है, काम करने की जरूरत है। और यहाँ पर एक अब्राहम अकॉर्ड हुआ था इजराइल के, इजराइल के साथ, जो यहाँ पर अब्राहम अकॉर्ड किया गया था, जो यूएसए ने करवाया था, यूएसए में जो उस वक्त तत्कालीन जो प्रेसिडेंट हुआ करते थे ट्रंप, उन्होंने करवाया था, जिसके तहत यूएई ने क्या कहा था कि सऊदी अरेबिया ने इजराइल को एज ए कंट्री मान्यता देती थी, अब्राहम अकॉर्ड के तहत ये सारा काम हुआ था। तो यहाँ पर बोला गया है कि हमें कुछ ऐसी नीतियां बनानी होंगी, ऐसी पॉलिसीज हमें बनानी होंगी ताकि हम इस अब्राहम अकॉर्ड का बहुत अच्छे से फायदा उठा उठा सकें। खैर, उम्मीद करता हूं कि ये इंडिया इजराइल का जो रिलेशन वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, कैसे हम एक्सिस सेक्टर के अंदर जो पब्लिक जो डिफेंस सेक्टर है, दोनों देश कैसे आगे बढ़ रहे हैं, उनके बीच में क्या-क्या वार्तालाप हुई है, ये तमाम बातें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। और कुछ भी लिखने को नहीं था, आपको सारी चीजें लिखी लिखाई मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैंने कहा ना, पीडीएफ के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से उस चैनल पे जाकर इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.